हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम करेंगे जनसंख्या। जनसंख्या क्या होती है इसको हम समझेंगे, और भारत में और विश्व की जनसंख्या इस समय कितनी है और जनसंख्या के बढ़ने और घटने का क्या प्रभाव पड़ता है मानव जीवन पे, ये सारी चीज़ें हम इसमें देखेंगे। तो किसी देश का आर्थिक विकास जो है मुख्यतः दो बातों पर निर्भर करता है। किसी देश का विकास किस पे? प्राकृतिक संसाधन, मानवीय संसाधन। प्राकृतिक संसाधन रहेंगे भी और मानवीय संसाधन नहीं रहेंगे तो हम उसे अपने उपयोग की वस्तुओं में परिवर्तित नहीं कर पाएंगे। इसलिए मानव संसाधन, प्राकृतिक संसाधन दोनों ही बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो यहाँ पे हम देखेंगे, वास्तव में देखा जाए तो आर्थिक विकास में सबसे महत्वपूर्ण योगदान मानवीय संसाधन अर्थात जनसंख्या का है, क्योंकि जनसंख्या आर्थिक विकास का साधन ही नहीं, साध्य भी है। मानव जो है संसाधनों का निर्माण उपभोग करता है, ठीक है। आर्थिक विकास में सबसे महत्वपूर्ण योगदान किसका है? मानव संसाधनों का, मानवीय संसाधनों का। जो मानव है वही जो है बहुत सारी प्राकृतिक वस्तुओं को अपने उपयोग के लायक वस्तुओं में परिवर्तित करता है, उस पर मेहनत करनी पड़ती है। जैसे लकड़ी से हमें फर्नीचर बनाने हैं तो उसे हम जाएंगे जंगलों से काट के लेके आएंगे, उसे सुखाएंगे और एक निश्चित समय पे उसे फर्नीचर बनाएंगे, उसमें बहुत मेहनत लगती है। इसलिए मानव भी एक संसाधन है। बिना मानव संसाधन के प्राकृतिक जो संसाधन है उसका कोई उपयोग नहीं कर पाएगा, क्योंकि आर्थिक विकास का साधन ही नहीं साध्य भी है। मानव जो है आर्थिक विकास के साधन भी है और साध्य भी, क्योंकि मानव ही निर्माण करता है, मानव ही उपभोग करते हैं। वे स्वयं भी विभिन्न गुणों वाले संसाधन होते हैं। जनसंख्या अथवा मानवीय प्रयत्नों के अभाव में किसी प्रकार की आर्थिक वस्तु अथवा सेवाओं का उत्पादन संभव नहीं है। जैसे कि अगर मानव ना रहे तो उस जो भी वस्तु वो उपयोग कर रहा है तो उसको उपयोग करने के लिए उस उसमें बहुत मेहनत लगती है। तो जो प्राकृतिक संसाधन है उसको उपयोग करने लायक बनाना पड़ता है, ठीक है। इस प्रकार कहा जा सकता है किसी देश का वास्तविक स्वरूप उस देश की भूमि अथवा जलाशयों या खदानों में, पशुओं तथा धन दौलत में नहीं, वरन उस देश की स्वच्छ सुखी पुरुष, बच्चों एवं स्त्रियों में निहित है, ठीक है। तो कहा जाता है किसी देश का वास्तविक स्वरूप जो है उस देश की भूमि अथवा जलाशय या खदानों में नहीं है। मतलब कि जो ये चीज़ें हैं वो तो है ही, लेकिन वहाँ के जो स्वस्थ, स्वच्छ और सुखी जो पुरुष है, बच्चे हैं, स्त्रियाँ हैं, उसी वही जो है असली धन है। और ठीक है, भारत की जो जनसंख्या है अभी तो वो बेहद भयावह है, बहुत ज़्यादा जनसंख्या बढ़ गई है। इसे हम जनसंख्या विस्फोट कहते हैं।
जनसंख्या विस्फोट जो है देश की समस्त योजनाओं को प्रभावित करता है, विकास को। मानव पृथ्वी के संसाधनों का उत्पादन एवं उपयोग करता है। मानव जो है पृथ्वी के संसाधन का उपयोग करता है, इसलिए यह जानना आवश्यक है कि इस देश में कितने लोग निवास करते हैं, उनकी कौन कौन सी विशेषताएं हैं। जन, हमारे देश की जनसंख्या से संबंधित जानकारी हमें प्रदान करती है। बच्चों, तुम बढ़ती जनसंख्या के अंग हो। आज हम जनसंख्या से जुड़े निम्न तीन बिंदुओं पर विचार करेंगे। जनसंख्या का आकार एवं वितरण, जनसंख्या वृद्धि एवं जनसंख्या परिवर्तन, जनसंख्या के गुण या विशेषताएं। तो जनसंख्या का आकार एवं वितरण, जनसंख्या वृद्धि और जनसंख्या परिवर्तन की प्रक्रिया, जनसंख्या के गुण या विशेषताएं। जनसंख्या का आकार एवं वितरण जो है, एक मार्च 2001 ईस्वी तक भारत की जनसंख्या 102.8 करोड़ लाख थी, जो कि विश्व जो कि विश्व की कुल जनसंख्या का इतना प्रतिशत थी। अब देखिए 2001 में 2001 में जब जनसंख्या का काउंट हुआ, ठीक है, जनसंख्या काउंट हुआ तो उस समय 102 करोड़ लाख थी, 102 करोड़ लाख थी भारत की, अरे लाख थी, ठीक है, भारत की जनसंख्या 102 करोड़, जो कि बहुत ज़्यादा है और जो कि 16 प्रतिशत है पूरे विश्व के जनसंख्या का। और करीब 103 करोड़ लोग जो है भारत के 32 लाख वर्ग किलोमीटर विश्व के स्थलीय भूभाग का इतना प्रतिशत के विशाल क्षेत्र में असमान रूप से वितरित है। अब देखिए, ये जो 103 करोड़ लोग हैं भारत के, ये बत्तीस बत्तीस दशमलव आठ लाख वर्ग किलोमीटर भूभाग में रहते हैं। तो ये बहुत ही जनसंख्या का इस तरह तेज़ी से बढ़ना ये भी बहुत चिंता का कारण है। एक विकास, एक निश्चित समय अंतराल की आधिकारिक गणना को जनगणना कहते हैं। जनगणना क्या होता है? जनगणना जो है भारत देश में हर दस साल पे होता रहता है। हर एक देश में ये दस साल पे ही होता है। भारत का सबसे पहले जो है अठारह सौ बहत्तर में जनगणना की गई थी, ठीक है। उसके बाद प्रत्येक दस वर्ष पे किया जाने लगा। अब हम 2001 की रिपोर्ट की यहाँ पे ज़्यादा बात किए हैं, तो यहाँ पे देखेंगे कि जो 2001 के अनुसार जो है जनसंख्या, सबसे अधिक जनसंख्या वाला राज्य जो है क्या है, उत्तर प्रदेश है। उत्तर प्रदेश में 2001 में सबसे ज़्यादा जनसंख्या थी, सबसे ज़्यादा जनसंख्या थी और कुल आबादी कितनी थी, सोलह करोड़ थी, सोलह करोड़। उत्तर प्रदेश में देश की कुल जनसंख्या का सोलह प्रतिशत हिस्सा निवास करता है। दूसरे स्थान पर महाराष्ट्र है जिसमें नौ करोड़ है। तो आज भी जो है 2021 के जनगणना के अनुसार भी जो जो उत्तर प्रदेश है उसकी जनसंख्या जो है 22 करोड़ हो गई है, 22 करोड़ हो गई है और महाराष्ट्र की ग्यारह या 12 करोड़ ऐसे है। तो ये जो जनगणना दिया गया है यहाँ पे हमारा, यहाँ पे हमारा जो है 2001 का ये हम बात कर रहे हैं कि 2001 में ये स्थिति थी। उत्तर प्रदेश सबसे पहले स्थान पे है, उसके बाद महाराष्ट्र है, है और इसके बाद है, इसके बाद है बिहार, के बाद बिहार है। इन बड़े राज्यों के विपरीत हिमालय क्षेत्र के राज्य सिक्किम की आबादी, अब यहाँ पे देखते हैं ये जो हो गया हमारा सबसे ज़्यादा 2001 के अनुसार भी 2001 के अनुसार भी यूपी का जनसंख्या 16 करोड़ था, महाराष्ट्र का नाइन पॉइंट कितना nine point nine point six eight crore था और बिहार का एट करोड़ था। उसी समय की बात कर रहे हैं तो जो सिक्किम वगैरह जो देश हैं, हिमालय क्षेत्र के ये देश हैं, हिमालय क्षेत्र के, अरे देश नहीं सॉरी राज्य हैं, यहाँ पे पाँच लाख आबादी है। लक्षद्वीप में केवल साठ हज़ार लोग निवास करते हैं। भारत की लगभग आधी आबादी केवल पाँच राज्यों में निवास करती है, ठीक है। ये राज्य उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, बिहार, पश्चिम बंगाल, आंध्र प्रदेश है, ठीक है। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा राजस्थान सबसे बड़ा राज्य है, ठीक है। घनत्व के आधार पर भारत में जनसंख्या वितरण, तो घनत्व क्या होता है कि प्रति व्यक्ति व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर में कितने व्यक्ति निवास करते हैं, ये होता है हमारा, ये होता है हमारा घनत्व, ठीक है। घनत्व के आधार पे जो है जनसंख्या वितरण उसके बारे में हम देखें तो 2001 में जब किया गया था ये जनगणना तो भारत का औसत जन औसत जनसंख्या घनत्व जो है 325 प्रति वर्ग किलोमीटर है, लेकिन इसमें भारी विषमता है। मैदानी राज्यों में सर्वाधिक घनत्व है, तटीय राज्यों में काफ़ी घनत्व है, लेकिन पर्वतीय राज्यों में आदिवासी देखिए यहाँ पे जो है उत्तर प्रदेश में भी घनत्व ज़्यादा है, लेकिन जो पर्वतीय राज्य हैं जैसे सिक्किम वगैरह हो गया वहाँ पे कम घनत्व पाए जाते हैं। पठारी राज्यों में सामान्य घनत्व की स्थिति रहती है। अब यहाँ पे हम देखेंगे ना कि औसतन प्रति वर्ग नौ सौ चार व्यक्ति हैं, इसके बाद क्रमशः यहाँ पे हम जब देख रहे हैं सर्वाधिक घनत्व जो है यहाँ पे हमारा पश्चिम बंगाल का है। जनसंख्या भले कम है और राज्यों से, लेकिन घनत्व ज़्यादा है। तो यहाँ पे प्रति वर्ग किलोमीटर में 904 व्यक्ति रहते हैं, बिहार में 811 व्यक्ति, केरल में 819, इस तरह से है, हर एक स्टेट का दिया है। तो जनसंख्या वृद्धि जो हो गई हमारी दर, वृद्धि दर तीव्र होने के कारण भारत के औसत घनत्व में भी तेज़ी से वृद्धि हुई है, ठीक है। तीव्र है, भारत की जो जनसंख्या वृद्धि दर है वो काफ़ी तीव्र है और तेज़ी से वृद्धि हुई है। 1901 में सैंतीस व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर में था, जो कि 2001 में बढ़ के 325 व्यक्ति हो गए प्रति वर्ग किलोमीटर में, तो ये बहुत ही ज़्यादा है। जनसंख्या जो वृद्धि होती है कि एक विशेष समय अंतराल पे कितना जनसंख्या बढ़ गया। मान लीजिए हर दस साल पे अगर हम काउंट कर रहे हैं तो मान लीजिए 2001 में कितना था और 2011 में कितना हो गया। तो इसी तरह से जैसे कि दो हज़ार अरे 1991 में निकाला गया था, उसके बाद 2001 में निकाला गया था। तो यहाँ पे हम वृद्धि, वार्षिक वृद्धि भी निकाल सकते हैं। दस वर्ष का निकाला तो एक वर्ष का भी निकाल सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए जो है 1951 में कुल जनसंख्या लाख में तीन सौ इकसठ लाख थी कुल जनसंख्या। भारत की जनसंख्या वृद्धि एक झलक देखें तो। ठीक है, एक दशक में सापेक्ष वृद्धि ये प्रतिशत में दिया गया है। अब हम लोग इसको समझ लेते हैं। उन्नीस सौ इक्यावन में, उन्नीस सौ इकसठ में चार सौ उनतालीस लाख हो गई, उन्नीस सौ इकहत्तर में पाँच सौ अड़तालीस लाख हो गई। अब देखिए उन्नीस सौ इक्यासी में छः सौ कितना हो गया, कितना हो गया, उन्नीस सौ इक्यानवे में आठ सौ आठ सौ छियालीस लाख हो गया। दो हज़ार एक में एक हज़ार मतलब एक हज़ार अट्ठाईस लाख हो गया। तो इस तरह से जनसंख्या बढ़ी है। 2001 तक का यहाँ पे गणना हमें प्राप्त है। अब बहुत तेज़ी से जनसंख्या बढ़ी है। सन जो है उन्नीस सौ इक्यासी से वृद्धि दर धीरे धीरे कम होने लगा। इसी दौरान जन्म दर में तेज़ी से कमी आई। अब यहाँ पे देखा जाए तो देखिए 600 से 700 करीब से 800 साढ़े आठ सौ ये यहाँ पे यहाँ पे थोड़ा घटा है। 846 है तो 946 दो सौ ये तो कहीं घटा हुआ है। अब यहाँ पे देखिए वृद्धि इस दौरान जन्म दर में तेज़ी से कमी आई। अठारह सौ बयासी लाख की वृद्धि हुई, इतनी बड़ी दशकीय वृद्धि इससे पहले कभी नहीं हुई। विशाल आकार की जनसंख्या में कम वृद्धि, कम वार्षिक वृद्धि दर सापेक्ष वृद्धि बहुत अधिक होती है। अब यहाँ पे देखिए, अब कहा जा रहा है कि 2045 तक भारत चीन को पीछे छोड़ देगा, लेकिन वो तो अभी हो चुका है। अभी भारत जो है चीन को पीछे छोड़ चुका है और ये है 2023। जनसंख्या में जो परिवर्तन होते हैं उसके मुख्य जो कारण है वो जन्म दर, मृत्यु दर एवं प्रवास है। ठीक है, एक वर्ष में प्रति हज़ार व्यक्ति में जितने जीवित बच्चों का जन्म होता है उसे जन्म दर कहते हैं। वृद्धि का मुख्य घटक है, क्योंकि भारत में हमेशा जन्म दर मृत्यु दर से अधिक रहता है। एक वर्ष में प्रति हज़ार व्यक्तियों के मरने वालों की संख्या मृत्यु दर कहा जाता है। मृत्यु दर में तेज़ी से गिरावट भारत की जनसंख्या में वृद्धि दर का प्रमुख कारण है। ठीक है, कह रहे हैं कि उन्नीस सौ इक्यासी के बाद जो है जन्म दर तो आ, मतलब जन धीरे धीरे जन्म दर में गिरावट आनी शुरू हुई, जिसके परिणाम स्वरूप जनसंख्या वृद्धि दर में गिरावट आई है। मुझे तो नहीं लगता मतलब कि फिर भी जनसंख्या बढ़ी ही है। जनसंख्या का तीसरा घटक प्रवास होता है। एक क्षेत्र से दूसरे क्षेत्र में चले जाने को प्रवास कहते हैं। एक जगह रह रहे हैं, वहाँ से दूसरे जगह चले गए तो इसे ही हम प्रवास कहते हैं। ठीक है, तो जैसे एक जगह से दूसरी जगह, जैसे उत्तरी बिहार में बाढ़ विस्थापित क्षेत्रों में जो जहाँ पे बाढ़ उड़ आ जाएगी वो लोग क्या करेंगे, दूसरे राज्यों में चले जाते हैं। हाँ तो ये जो है क्या होता है, प्रवास होता है या अंतर्राष्ट्रीय या फिर दूसरे भारत में रोज़गार की कमी होने की वजह से दूसरे देशों में चले जाते हैं। वर्तमान विश्व में प्रत्येक छः व्यक्ति में एक भारतीय है। पिछले दस वर्षों में नाइन्टी वन से लेकर भारत की जनसंख्या प्रति वर्ष न करोड़ की वृद्धि हुई। वर्तमान समय में मुंबई महानगर की जनसंख्या ऑस्ट्रेलिया के कुल जनसंख्या से अधिक है। तो यहाँ ऑस्ट्रेलिया देश है जबकि मुंबई एक शहर है। तो ये चीज़ें हम देख रहे हैं। अब भारत में जो प्रवास होता है वो ग्रामीण जो लोग होते हैं शहरों में आके बस जाते हैं। यहाँ की जो जीवन स्तर है वो का अच्छा है, शहरों का जीवन स्तर अच्छा है, इसलिए लोग गाँवों से निकल कर शहरों की तरफ खींचे चले आते हैं। वहाँ पे इसे ही कर्षण कहते हैं, रोज़गार के लिए, अच्छे जीवन स्तर के लिए गाँव से लोग शहरों में आते हैं, क्योंकि गाँवों में गाँव में रोज़गार के साधन नहीं हैं, इसलिए लोग ऐसा करते हैं। ठीक है, प्रवास जनसंख्या परिवर्तन का एक प्रमुख घटक है। यह केवल जनसंख्या के आकार को ही प्रभावित नहीं करता कि उम्र एवं लिंग की दृष्टिकोण से भी नगरीय एवं ग्रामीण संख्या के संरचना में परिवर्तित परिवर्तित करता है। भारत में ग्रामीण नगरीय प्रवास के कारण शहरों नगरों की जनसंख्या नियमित वृद्धि हुई है। 1951 में कुल जनसंख्या की इतना प्रतिशत जनसंख्या थी जो 2001 में बढ़ गई इतना प्रतिशत हो गई। जनसंख्या की विशेषताएं। अब यहाँ पे देखिए, किशोर वर्ग पंद्रह वर्ष से कम आयु के होते हैं, प्रौढ़ जो है पंद्रह से उन्नीस के आयु के होते हैं, वृद्धि वृद्धा वर्ग ये हो गया। तो भारत की जनसंख्या में जो किशोर वर्ग है वो छत्तीस प्रतिशत है, प्रौढ़ वर्ग के अंतर्गत इतना प्रतिशत है और इतना प्रतिशत है। ठीक है, वृद्धा वर्ग में छः प्रतिशत है। तो जो स्वास्थ्य सुविधाओं में तेज़ी से सुधार हो रहा है, इस कारण जनसंख्या में तीव्र वृद्धि संभव है। जैसे बहुत सारी बीमारियां हो रही हैं, लोग जो है ठीक हो जाते हैं। इसके विपरीत जनसंख्या नियंत्रण के प्रति बढ़ती जागरूकता, प्रबंधन के अनुकूल उपायों के कारण किशोर वर्ग में कमी आने की पूरी संभावना है। कार्मिक क्रियाशील वर्ग में जनसंख्या अनुपात प्रति एक हज़ार पुरुषों पर, यहाँ पे हम देखेंगे प्रति एक हज़ार पुरुषों की संख्या को लिंग अनुपात कहा जाता है। यह जानकारी किसी दिए गए समाज समाज में पुरुषों महिलाओं के बीच समानता की सीमा मापने के लिए महत्वपूर्ण सम्यक है। देश में लिंग अनुपात महिलाओं के पक्ष में नहीं, उन्नीस सौ इक्यानवे से 2001 के बीच लिंग अनुपात सारणी यहाँ पे दर्शाई गई है।
देखिए, लिंग अनुपात जो है प्रति उन्नीस सौ इक्यानवे में प्रति एक हज़ार पुरुष पे नाइन फोर्टी सिक्स महिलाएँ थी। ये इकसठ में नाइन्टी सिक्सटी वन में जो है प्रति एक हज़ार पुरुष पे जो है कितनी महिलाएँ हो, हो गई, प्रति एक हज़ार पुरुष है यहाँ पे, तो ये महिलाओं की संख्या कितनी हो गई है, नौ सौ इकतालीस। यहाँ पे देखो नौ सौ तीस घटती जा रही है प्रति एक हज़ार पे। यहाँ पे नौ सौ उनतीस हो गई है और ये दो हज़ार एक का है या दो हज़ार एक का है, तो दो हज़ार एक में तो ये चीज़ें हैं, क्योंकि बच्चों का भ्रूण हत्या कर देते हैं लोग। यहाँ पे केरल में प्रति एक हज़ार पुरुषों पर महिलाओं की संख्या तो यहाँ पे उल्टा है। पांडिचेरी में प्रति एक हज़ार पुरुषों पर महिलाओं की संख्या एक हज़ार एक है, जबकि दिल्ली में प्रति एक हज़ार पर आठ सौ इक्कीस, हरियाणा में प्रति एक हज़ार पर केवल नहीं महिलाएं हैं। अब यहाँ पे हम साक्षरता दर की भी बात करेंगे, तो साक्षरता दर जो है कहाँ पे ज़्यादा है, सारणी तो नहीं दिया है। तो देखिए साक्षरता दर जो है, साक्षरता जनसंख्या का बहुत ही महत्वपूर्ण संसाधनात्मक गुण होता है। यहाँ पे स्पष्टतः केवल एक शिक्षित और जागरूक नागरिक ही महत्वपूर्ण निर्णय ले सकता है तथा शोध एवं विकास के कार्यों को कर सकता है। 2001 की जनगणना के अनुसार एक किसी एक व्यक्ति जिसकी आयु सात वर्ष है उससे अधिक है, जो किसी भी भाषा को समझ, लिख या पढ़ सकता है, उसे साक्षरता की श्रेणी में रखा जाता है। भारत की साक्षरता के स्तर में धीरे धीरे सुधार हो रहा है। 2001 की जनगणना के अनुसार देश में साक्षरता दर चौंसठ प्रतिशत प्रतिशत था। महिलाओं के अनुसार देश की साक्षरता दर चौंसठ प्रतिशत पुरुषों का, तिहत्तर प्रतिशत महिलाओं का, महिलाओं के इतना था, ठीक है। तो इसमें पुरुषों का जो है तिहत्तर, महिलाओं का ये कम, मतलब महिलाओं का कम था 2001 के अनुसार। व्यावसायिक संरचना देखा जाए, आर्थिक रूप से क्रियाशील जनसंख्या का प्रतिशत विकास एक महत्वपूर्ण सूचक होता है। विभिन्न प्रकार के व्यवसायों के अनुसार किए गए जनसंख्या के कार्यिक वितरण के व्यावसायिक संरचना कहते हैं। व्यवसाय को सामान्यतः प्रथम, द्वितीय एवं तृतीय श्रेणी में वर्गीकृत किया गया है। प्रथम व्यवसाय के अंतर्गत कृषि, पशुपालन, वृक्षारोपण, मछली पालन तथा खनन जैसी प्रक्रियाएं शामिल हैं। यह क्रियाकलापों में उत्पादन करने वाले उद्योग, भवन एवं अन्य निर्माण कार्य आते हैं। तृतीय क्रियाकलापों में परिवहन, संचार, वाणिज्य ये सारी सेवाएं आती हैं। अब यहाँ पे देखेंगे विकसित एवं विकासशील देशों में विभिन्न क्रियाकलापों में कार्य करने वाले लोगों का अनुपात अलग-अलग होता है।
विकासशील देश में प्राथमिक क्रियाकलापों में कार्यरत लोगों का अनुपात अधिक है। तो देखिए, भारत में कुल जनसंख्या का चौंसठ प्रतिशत भाग केवल कृषि कार्य करता है। अब जो है कृषि कार्य में ज़्यादा लोग हैं। द्वितीयक तथा तृतीयक क्षेत्र में कार्यरत लोगों की अनुपात क्रमशः तेरह और बीस प्रतिशत है। यहाँ पे स्वास्थ्य देखा जाए तो स्वास्थ्य जितना अच्छा होगा उस देश की वृद्धि भी उतनी अच्छी होगी। स्वास्थ्य, लोगों का स्वास्थ्य अच्छा होगा तो ज़्यादा कार्य कर पाएंगे और ज़्यादा कार्य कर पाएंगे तो ज़्यादा विकास हो पाएगा। यहाँ पे है जनसंख्या वृद्धि के दुष्प्रभाव। विस्फोटक जनसंख्या वृद्धि के दुष्प्रभाव बहुआयामी हैं। स्वतंत्रता के बाद भारत के खाद्य उत्पादन, रोजगार और अवसरों और औद्योगिक संरचना में भारी वृद्धि हुई, लेकिन इसके बावजूद बढ़ती जनसंख्या के कारण ही भारत विकास की इन ऊंचाइयों को विका को विकसित राष्ट्र में तब्दील नहीं कर में तब्दील नहीं कर सका। ठीक है, तो जनसंख्या जो विस्फोट है, मतलब जनसंख्या का बढ़ना तो अच्छा है, लेकिन बहुत ज़्यादा जनसंख्या बढ़ जाता है तो इसके दुष्प्रभाव बहुआयामी होते हैं। स्वतंत्रता के बाद भारत के खाद्य उत्पादन, रोजगार के अवसरों, औद्योगिक संरचना में भारी वृद्धि हुई, लेकिन इसके बावजूद जनसंख्या बढ़ती जनसंख्या के कारण भारत विकास की इन ऊंचाइयों को विकास विकसित राष्ट्र तब्दील तब्दील नहीं कर सका। अब यहाँ पे हम देखेंगे आधे से अधिक जो बच्चे हैं कुपोषण के शिकार हैं। अभी भी प्रति व्यक्ति खाद्य उपलब्धता 450 ग्राम प्रतिदिन से कम है। तो विश्व में सर्वाधिक नि, नि, निरक्षर और सर्वाधिक बेरोजगार भारत में है। निरक्षर और बेरोजगार का यह समूह स्वतंत्र भारत की विस्फोटक जो जनसंख्या है वृद्धि का परिणाम है। मतलब सबसे ज़्यादा निरक्षर लोग हैं, अब अनपढ़ लोग हैं जो पढ़े लिखे नहीं हैं और बेरोजगार लोग हैं। इसका मुख्य कारण जनसंख्या विस्फोट ही है। ठीक है, इसका मुख्य कारण जो है जनसंख्या विस्फोट है। जनसंख्या पे कंट्रोल होना चाहिए। मुख्य कारण जनसंख्या विस्फोट है। आज भी कृषि भूमि पर जनसंख्या का दबाव बढ़ रहा है। मतलब जो कृषि की भूमि है जिस पे कृषि होनी चाहिए वहाँ पे क्या हो रहा है, जनसंख्या बढ़ती जा रही है। लोग घर बना रहे हैं, कंपनियाँ बना रहे हैं, क्योंकि अधिकतर जनसंख्या गांव में रहती है, भूमि सीमित है, इसके उपयोग करने वालों का आकार बृहद हो गया है। परिणाम स्वरूप भूमि पर कृषि, पशुचारण, अधिवास का दबाव बढ़ने लगा है, जो प्रकृति के नियमों के अनुरूप पारिस्थितिक संतुलन के अंग थी। भारत के वनीय क्षेत्र, मरुस्थल क्षेत्र और नग्न भूमि में लगातार कमी आ रही है। कभी हिमालय पर्वतीय क्षेत्र जैसे विविधता का भंडार था, आज हिमालय के राज्यों में तीव्र जनसंख्या वृद्धि, पर्यटन विकास, धार्मिक यात्राओं में वृद्धि, उद्योग और नगरों के बढ़ते, इस वजह से क्या हो रहा है, सिक्किम जैसे राज्यों में 40 प्रतिशत से भी कम भूमि पर वन है, जबकि 60 प्रतिशत भूमि पर वन होने चाहिए।
जो 1960 के दशक में जब हरित क्रांति का आगमन हुआ तो पंजाब, हरियाणा, उत्तरी राजस्थान के अर्ध मरुस्थलीय क्षेत्रों में आधुनिक कृषि का विकास हुआ। इससे खाद्य पदार्थों के मामले में लगभग आत्मनिर्भर हो गया। ठीक है, क्या हुआ पंजाब हरियाणा में जो उत्तरी राजस्थान के अर्ध मरुस्थलीय क्षेत्र में आधुनिक कृषि का विकास हुआ तो इसे खाद्य पदार्थों का मामले में भारत लगभग आत्मनिर्भर हो गया। इससे इस प्रकार ग्रामीण जनसंख्या में भारी वृद्धि के कारण नगरीय स्थानांतरण की प्रक्रिया तीव्र हो गई। नगरों में ग्रामीण गरीबों की बढ़ती भीड़ से अनौपचारिक व्यवस्था, मलिन बस्ती, झुग्गी झोपड़ियाँ, अतिक्रमित बस्तियों के विकास ने नगरीय परिस्थितियों को बर्बाद कर दिया। वर्तमान समय में मुंबई विश्व का विश्व का जो है दूसरा सबसे बड़ा नगर बन चुका है। राष्ट्रीय जनसंख्या नीति। जनसंख्या विस्फोट से उत्पन्न हो रही समस्या को ध्यान में रखकर प्रथम पंचवर्षीय योजना काल में की स्थिति अपनाई गई। भारत विश्व का पहला देश है जिसे पंचवर्षीय योजना भारत विश्व का पहला देश है जिसने प्रथम पंचवर्षीय योजना के दौरान परिवार नियोजन कार्यक्रम को सरकारी कार्यक्रम घोषित किया। आज भी विश्व में सर्वाधिक परिवार कल्याण भारत में है। लेकिन परिवार नियोजन की स्वैच्छिक नीति के कारण जनसंख्या नियंत्रण की दिशा में कोई विशेष सफलता नहीं मिली। केवल कागजी कार्रवाई होती है जनसंख्या नियंत्रण के लिए, इस पर जो वास्तविकता है वो कुछ उतर के आता नहीं है। तो नाइ ये 1971 में राष्ट्रीय स्तर पर जनसंख्या नीति की घोषणा की गई, जिसमें लड़के और लड़कियों के विवाह को जो है बढ़ा दिया गया, वर्ष को इक्कीस और अठारह रखा गया। केरल जैसे राज्यों में साक्षरता को प्राथमिकता देकर जनसंख्या नियंत्रण का अप्रत्यक्ष प्रयास प्रारंभ किया गया। में भारी सफलता मिली। इस सफलता को आधार मानकर आठवीं पंचवर्षीय योजनाओं से अप्रत्यक्ष कार्यक्रमों महत्व दिया जाएगा। इसलिए इसमें महिलाओं के सशक्तिकरण, रोजगार की संभावनाओं का सृजन, गरीब निवारण, द्वितीयक और तृतीयक रोजगार में लगे हुए लोगों के लिए प्रोत्साहन और प्रोत्साहन की नीतियाँ तथा जनसंख्या की नीतियाँ तथा जनसंख्या के आधार पर 2026 ईस्वी तक लोकसभा, राज्यसभा, विधानसभा के सीटों में वृद्धि न करने का निर्णय साबित का निर्णय अधिक कारगर साबित हो रहा। 2002 ईस्वी की जनसंख्या नीति में स्पष्ट किया गया कि 2045 तक भारत की जनसंख्या स्थिर हो जाएगी। वस्तुतः भारत की जनसंख्या नीति छोटा परिवार सुखी परिवार की नीति पर आधारित है। ये भले कहा गया है, भले जनसंख्या नीतियाँ बनाई गई हैं, लेकिन इस, इसका कोई फ़ायदा होता हुआ दिख नहीं रहा है। भारत में साक्षरता दर किस राज्य किस राज्य की है? भारत में सर्वाधिक साक्षरता दर किस राज्य में है? पश्चिम बंगाल, महाराष्ट्र, बिहार, केरला केरला में है। भारत की औसत आयु संरचना क्या है?
तो ये है। 2001 ईस्वी की जनगणना में प्रति 1000 पुरुषों पर महिलाओं के अनुपात की क्या स्थिति है? तो 933 है। भारत का औसतन जनसंख्या घनत्व प्रति वर्ग किलोमीटर में है तो ये 325 हो गया है अभी। उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी में भारत की जनसंख्या कितनी थी? तो तीन सौ कुछ तो कितना छियालीस लाख थी। देखिए, ये तो लिंगानुपात है। यहाँ पे देखिए, तीन सौ इकसठ लाख है। नाइन्टी नाइन्टी फिफ्टी वन में भारत की जनसंख्या जो है कितनी है? तीन सौ इकसठ ला, लाख है। लाख है। भारत में 2001 ईस्वी में जनसंख्या के प्रतिशत कितना था? केरल में प्रति एक हज़ार पुरुषों पर महिलाओं की संख्या कितनी है केरल में? तो एक हज़ार इतनी है। भारत की साक्षरता दर का वर्णन करें। भारत के लिंग अनुपात की विशेषताओं को बताएँ। जनगणना से आप क्या समझते हैं? भारत की जनसंख्या वृद्धि की विशेषताओं को। जनगणना हर हर दस साल पे जनगणना होती है और एक एक जो क्षेत्र लिया जाता है, मान लीजिए भारत देश का ही क्षेत्र लिया जाए तो वहाँ पे कितनी वृद्धि हुई है और कितनी जनसंख्या है, ये सारी चीज़ें पता की जाती है जनसंख्या गणना से। साक्षरता दर का वर्णन करें। साक्षरता दर धीरे धीरे भारत में बढ़ रहा है, क्योंकि 2001 में जो था साक्षरता दर तिहत्तर प्रतिशत था पुरुषों का और औरतों का 57 था, लेकिन अभी ये बढ़ा है। तो ठीक है, आपको वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद।